आइए आप सभी का स्वागत है SONU HOME KNITTING चैनल में। तो मैं आप सबके लिए देखिए एक बेबी ग्लव्स लेके आई हूँ। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे दस नंबर की सिलाई ली हुई है और यहाँ पे मैंने ओसवाल का फोर प्लाई ऊन लिया हुआ है। ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, इसलिए मैंने इसे यूज़ किया हुआ है। और इस फन, इसमें सिलाई में मैंने फंदे डाले हैं, छब्बीस फंदे डाले हुए मैंने। छब्बीस फंदे डालने के बाद मैंने यहाँ बारह लाइनों का यहाँ पर बॉर्डर बना के कंप्लीट करके रखा हुआ है। एक सीधी और एक उल्टी की बॉर्डर करके मैंने इसमें बारह लाइनें कंप्लीट की हुई है। अब आगे किस तरह से बनेगी वो देखिए, ये हम उल्टे साइड है तो उल्टे साइड सारे फंदों को अब हम बॉर्डर बनाने के बाद सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बना के कंप्लीट कर लेंगे। पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी ओर करेंगे और यहाँ से सारे फंदों को उल्टा बना देंगे। ये हमारी डिज़ाइन की थर्टीन लाइन है, यानी ट्वेल्व हमने कंप्लीट किया हुआ बॉर्डर में, या थर्टीन लाइन हम उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर रहे हैं। तो चलिए सारे फंदे को उल्टा बना लेते हैं। अब देखिए सीधे साइड आ गए हम। अब यहाँ से हमारी ये फोर्टीन रो है सीधे साइड, तो यहाँ पे किस तरह से बनाएँगे, पहला फंदा को हम उतार लेंगे। अब देखिए यहाँ से चार फंदे हैं हम, यानी तीन फंदे हम सीधे बनाएँगे। एक, ये पहला फंदा को भी हम काउंट करेंगे तो दो हो गया, ये तीन और ये चार, चार फंदे हमने बना लिए। अब देखिए एक फंदा यहाँ पे हमें बढ़ाना है, तो किस तरह से एक फंदा यहाँ से उठा लेंगे इस तरह से और इसे हम यहाँ पे सीधा बना लेंगे। उसके बाद ये वाले फंदे सीधे बनाएँगे। अब यहाँ से चार फंदे फिर से सीधे बनाएँगे, एक हो गया, एक दो तीन चार फंदे सीधे बनाने के बाद एक फंदा हमने बढ़ाया। अब देखिए फिर एक फंदा सीधा हो गया, ये दो तीन और ये चार, चार फंदे हमने बना लिए। अब एक फंदे से दो बार बुने या फिर नीचे से फंदा उठा के इस तरह से भी बना सकते हैं। तो पहले हम पीछे का फंदा सीधा बना लेंगे इस तरह से, और फिर आगे करते हुए इस फंदे को भी हम इस तरह से सीधा बना सकते हैं ऐसे। तो ये हमारे यहाँ भी हमारे फंदे बढ़ जाएँगे। अब यहाँ से फिर से चार फंदे हम बनाएँगे, एक दो तीन और ये चार, चार फंदे हमने बनाए। फिर एक फंदा यहाँ से उठा के यहाँ रखेंगे, इसे हम सीधा बना लेंगे। जैसे भी फंदे बढ़ाते हैं उस तरह से बढ़ा लीजिए अब। उसके बाद फिर से हम चार फंदे बनाएँगे, उसके बाद फिर से एक फंदा बढ़ाएँगे। इसी तरह से करते हुए हमें ये लाइन हमें कंप्लीट करनी है। चार फंदों के बाद एक फंदा बढ़ाना है आपको। इस सीधे साइड हमने देखे फंदे बढ़ाते हुए हमने कंप्लीट कर लिया। हर चार फंदों के बाद हमने एक फंदा बढ़ाया है। तो इसी तरह से करते हुए पूरी लाइन हमने कंप्लीट कर ली। अब उल्टे साइड आ गए, उल्टे साइड सारे फंदे को हम उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो पहला फंदा हम पहले उतार लेंगे, धागा अपनी ओर करेंगे, सारे फंदों को उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। बहुत ही इजी है इसे बनाना, बहुत जल्दी बन भी जाती है ये। और इसे आप न्यू बॉन्ड से लेके वन ईयर्स बेबी के लिए बना सकती हैं आप इसे। तो चलिए सारे फंदों को उल्टा बना लेते हैं। अब देखिए, अब सीधे साइड फिर से आ गए हम। अब सीधे साइड भी हमें फिर से फंदे बढ़ाने हैं, यानी बॉर्डर के बाद हमने दो बार फंदे बढ़ाने हैं, उसके बाद फंदे नहीं बढ़ाने हमें। तो पहला फंदा इस तरह से उतार लेंगे। अब यहाँ से हम पांच फंदे बुनेंगे, उसके बाद फंदे बढ़ाएंगे। तो एक फंदा हमारे ये उतार लिया हमने। अब यहाँ पे ये दूसरा फंदा, ये तीन, चार और ये पाँच। पाँच फंदे बुनने के बाद हम ये वाले फंदे पे फंदे बढ़ाएंगे। तो इस तरह से भी फंदे बढ़ा सकते हैं, एक बार बुना और पीछे साइड से एक बार इसी फंदे को और बुन लेंगे हम। देखिए फिर से पांच फंदे बुनेंगे हम, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पाँच फंदा हमने बुन लिया। ये छठे फंदे को दो बार बुन देंगे हम, तो यहाँ हमारे फंदा एक फंदा बढ़ जाएगा यहाँ पे। इस तरह से हर पांच फंदे के बाद हम एक फंदा इसमें बढ़ा लेंगे। तो चलिए ये लाइन भी हम इसी तरह से कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पे हमारी सिक्सटीन रो कंप्लीट होती है, फंदे बढ़ाते हैं। हर पांच फंदों के बाद हमने एक फंदा बढ़ाया है। अब सिक्सटीन रो, सिक्सटीन रो सारे फंदे को हम उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी ओर करेंगे, सारे फंदे को उल्टा बना लेंगे। यानी ध्यान रखना आपको दो ही बार फंदे बढ़ाने हैं बॉर्डर के बाद हमें। इस तरह से सारे फंदे को उल्टा बना लेते हैं। अब आ गए हम सीधे साइड। सेवनटीन रो हमारी कंप्लीट हो गई, यानी सत्रह लाइनें हमारी कंप्लीट हो गई। अब अठारह लाइन में हम, अठारहवीं लाइन में तो यहाँ पे देखिए अब सारे फंदे को सीधा सीधा बनाएंगे, कोई भी फंदा नहीं बढ़ाना। अब यहाँ से हमें आठ लाइनें सीधी उल्टी करते हुए बनाने, सीधे तरफ से सीधा और उल्टे तरफ से उल्टा, इसी तरह से करते हुए हमें आठ लाइन कंप्लीट करनी है। उसके बाद मैं आगे दिखाती हूँ आपको। तो चलिए आठ लाइनें कंप्लीट कर लेती हूँ, कोई भी फंदा बढ़ाना और घटाना कहीं भी नहीं है आपको। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक मैंने एट लाइनें कंप्लीट कर ली है, यानी आठवीं लाइन हमने यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट कर ली है, सीधे तरफ से सीधे और उल्टी तरफ से उल्टे। अब देखिए क्या करना है, अब यहाँ से हम फंदे घटाना शुरू करेंगे। अब बच्चे बड़े बच्चे के लिए बना रही हैं तो यहाँ पे फंदे थोड़े से आप ज़्यादा दे दें, मैंने छब्बीस दिए हैं तो आप अट्ठाईस से तीस भी दे सकती हैं। बच्चे बच्चे पे फ़र्क होता है, कोई बच्चे की कलाई बहुत ज़्यादा पतली होती है, थोड़ी सी किसी की मोटी होती है, तो उस हिसाब से फंदे डाल लें और आगे का लेंथ भी आप ज़्यादा कर सकती हैं। तो देखिए यहाँ से हम पहले पहला फंदा उतार लेते हैं, यहाँ से चार फंदे बुनेंगे, पहला फंदा को भी काउंट कर लेंगे हम इसमें, ये दो हो गया, तीन, और ये चार। चार फंदे बुनने के बाद दो फंदे हम यहाँ पे इस तरह से घटा देंगे, दो का एक कर देंगे यहाँ पे हम इस तरह से। फिर चार फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे बुन लिए हमने। चार फंदे बुनने के बाद दो फंदों का एक करेंगे इस तरह से, सीधे तरफ से ऐसे लिया हमने और दो फंदों का एक फंदा कर देंगे। फिर से चार फंदे बुनेंगे हम, एक, दो, तीन और ये चार। उसके बाद दो फंदों का एक फंदा कर देंगे। इसी तरह से करते हुए सारे फंदे हम यहाँ इस लाइन में हम घटा लेते हैं। चार फंदों के बाद एक फंदा घटाना है आपको। इस लाइन में सारे हमने चार फंदों के बाद एक फंदा घटाया। अब उल्टे साइड, उल्टे साइड कोई भी फंदा नहीं घटाएंगे हम। यहाँ सारे फंदों को हम उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। पहला फंदा उतार लेंगे, उसके बाद सारे फंदों को उल्टा उल्टा बना लेना है आपको इस लाइन में। अब देखिए सीधे साइड आ गए, उल्टे साइड से सारे फंदे को हमने उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लिया। सीधे साइड, सीधे साइड अब देखिए तीन फंदों के बाद फंदा घटाएंगे तो पहला फंदा उतारेंगे, ये दो हो गया और ये तीन। तीन फंदों के बाद दो फंदे घटाएंगे तो दो फंदों को एक साथ इस तरह से लेंगे हम और दो का एक कर देंगे। फिर से इसी तरह से करेंगे, तीन फंदे पहले बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे बुना हमने, उसके बाद दो फंदों का एक फंदा कर देंगे इस तरह से। तो इसी तरह से करते हुए ये लाइन भी हम इस तरह से घटा लेंगे और उल्टे साइड सारे फंदे को उल्टा कर लेंगे, उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। फिर सीधे साइड दिखाते हैं आपको। अब देखिए सीधे साइड आ गए। सीधे साइड फिर भी हम इस साइड भी हम फंदे घटाएंगे। पहला फंदा उतार लेंगे, एक फंदा बुनेंगे। यहाँ हर दो फंदों के बाद हम फंदा घटाएंगे। तो यहाँ हमने देखिए एक फंदा उतार लिया, एक फंदा बुना। अब दो फंदों का एक फंदा करेंगे हम, फिर से दो फंदे बुनेंगे, एक और ये दो, फिर दो फंदे घटाएंगे, फिर यहाँ पे दो फंदे बुनेंगे, एक, दो, फिर से दो फंदे घटाएंगे। इसी तरह से करते हुए ये लाइन भी हम घटा लेंगे। ये हमारी तीसरी लाइन है घटाने का, और उल्टे साइड से सारे फंदे उल्टे बना लेंगे। फिर सीधे साइड आते फिर दिखाते हैं आपको। अब देखिए सीधे साइड आ गए, उल्टे साइड सारे फंदे को उल्टा बना के कंप्लीट कर लिया। अब देखिए ये हमारे फंदे घटाने के चौथी राउंड है ये हमारे। अब देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। अब यहाँ से पहला फंदा उतारेंगे हम, अगले दो फंदों को हम यहाँ पे दो का एक कर देंगे। अब एक फंदा फिर से बुनेंगे हम, फिर से दो फंदों का एक फंदा कर देंगे, फिर एक फंदा बुनेंगे, फिर दो फंदों का एक फंदा करेंगे। इसी तरह से करते हुए ये राउंड भी हम कंप्लीट करेंगे और उल्टे साइड सारे फंदों को उल्टा बना लेंगे। तो देखिए उल्टे फंदे हमने उल्टे बना लिए। अब सीधे साइड आ गए। अब देखिए यहाँ पे जितने फंदे हैं अब दो का एक करते हुए फंदे को घटाएंगे हम, इस तरह से लेंगे, दो फंदों का एक कर देंगे हम।
फिर से दो फंदों का एक कर देंगे, फिर से दो फंदों का एक फंदा करेंगे। ये हमने पांचवा बार इस फंदे को हमने घटाया है, इसमें ये ध्यान रखना है आपको। चार फंदों के बाद घटाया, फिर तीन फंदों के बाद, फिर दो फंदे, फिर एक फंदे, और उसके बाद फिर देखिए दो का एक करते हुए हम यहाँ पे इसे घटा रहे हैं। लास्ट का फंदा बुन लेंगे इसे। अब देखिए हमारे पास इतने फंदे बच गए, आप चाहे तो सुई में उतार लीजिए या फिर इन फंदों को हम, ये पहला फंदा जो हमारा है इसे इस तरह से पकड़े रखेंगे और इन सारे फंदों के इसके ऊपर से इस तरह से गिरा देना है हमें। ये वाला थोड़ा खींच के रखें आप इस तरह से, और सारे फंदे इसके ऊपर से गिरा देंगे हम। एक, दो, तीन, चार, जितने भी फंदे हैं सभी को हमें गिरा देना है। पाँच और ये छः, इस तरह से। अब देखिए यहाँ से हम धागे को काटेंगे थोड़ा सा लंबा, क्योंकि हमें इसे सिलना है। अब जो एक फंदा है हमने इस तरह से सुई इसमें डाल लिया धागा। अब जो ये फंदा है इस सुई पे उतार लेंगे हम इस तरह से, ऐसे। अब इस फंदे को यहाँ से खोल देंगे इस तरह से और इसे हम यहाँ पे टाइट कर लेंगे। ये हमारा सीधा भाग है और ये उल्टा, इसे इस तरह से उलट लेंगे। उलटने के बाद देखिए नॉर्मल सिलाई जैसे हम करते हैं, यहाँ से लेके हम यहाँ तक इसकी सिलाई करेंगे। हर चेन को पकड़ते हुए हम इसकी सिलाई करेंगे। तो चलिए यहाँ से यहाँ तक अंत तक हम इसकी सिलाई कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। देखिए हमने यहाँ से यहाँ तक इसकी सिलाई कर ली है। अब इसे सीधा करेंगे इस तरह से। तो देखिए बेबी ग्लव्स कितनी खूबसूरत बन के आई है। आप यहाँ पे इस तरह से डोरी डाल दें ताकि बच्चों के हाथ से खुले ना, और कितना प्यारा कितना खूबसूरत बन के आया है। अगर आज की वीडियो आप सबको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं फिर कुछ नए वीडियो के साथ। Thank you.